नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सा मिल्कशेक। ये मिल्कशेक पीकर आपको इतना मज़ा आ जाएगा। इसे बनाना भी आसान है और इसकी खास बात यह कि इस वीडियो में आप दो रेसिपी सीखेंगे, एक तो लड्डू बनाना और उसका मिल्कशेक बनाना। तो सबसे पहले हम ये बढ़िया से नारियल के बुरादा के लड्डू बनाएंगे। उसके लिए गैस को ऑन करके एक पैन रख दें। इसमें आपको डाल देना है एक कप नारियल का बुरादा और बिल्कुल लो फ्लेम पर यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर आपको इसे भूनना है। तेज़ आंच पर भूनेंगे तो ये जल सकता है और आपके लड्डू का स्वाद बिगड़ सकता है। लगभग दो मिनट तक भूनना। उसके बाद आधा कप इसके अंदर चीनी डालनी है और यहाँ पर ना मैंने आधा कप इसके अंदर दूध डाल दिया है। आप उबला हुआ दूध भी डाल सकते हैं या फिर कच्चा भी। अच्छे से देखिए इस तरह से मिलाना है। मिलाने के बाद आधा कप और दूध डालेंगे तो टोटल आपको इसके अंदर एक कप दूध डालना है, पर आधा आधा करके डालना, एक साथ ही नहीं। अच्छे से मिक्स करते जाना है और इसे पकाते जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ये इस तरह से हो गया है। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा इलायची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच जितना, और बस दूध सूखने तक इसे हमें ऐसे ही पकाना है, लगभग तीन से चार मिनट तक। पर ये पूरे लड्डू आपको धीमी आंच पर यानी कि लो फ्लेम पर ही पकाने हैं। अब देखिए कुछ इस तरह से हो गया। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घर की ताज़ी मलाई। इससे ना काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा, एकदम क्रीमी क्रीमी लड्डू लगेंगे। तो बस अच्छे से मिक्स करते जाओ और जैसे कि मैंने आपको कहा कि तीन से चार मिनट तक आपको पकाना है और पूरे लड्डू आपको धीमी आंच पर ही पकाना है। अगर ये ज़रा से भी जल गए, ज़रा सा भी कुछ भी हो गया तो लड्डू का स्वाद पूरा बिगड़ सकता है। आधी छोटी चम्मच मैंने इसके अंदर घी भी डाल दिया है और अच्छे से देखिए इस तरह से मिक्स करते हुए पकाएंगे। तो लगभग यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं और हमारे ये लड्डू का मिश्रण बनकर तैयार है। गैस को बंद कर ले और इसे बाहर रखकर ठंडा होने दे। जब आपको लग रहा है कि ये ठंडा हो गया है तो बस हाथों पर, दोनों हाथों पर हल्का सा घी लगा ले। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा लेना है और इसके लड्डू बना लेने हैं और बहुत ही आसानी से लड्डू बंध जाते हैं, बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं आती है। और यहाँ पर मैंने ले लिया है नारियल का बुरादा एक प्लेट में। ये लड्डू के ऊपर अच्छे से लगा लेंगे और तुरंत ही लगा लेना, चिपक भी जाएगा फटाफट से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरह से हम सारे लड्डू बनाएंगे। अब आप चाहें ना तो इससे छोटे लड्डू भी बना सकते हैं और इससे बड़े भी, वो आपके ऊपर है। मैंने यहाँ पर बाइटिंग साइज़ ही बनाए हैं। तो देखिए ये लड्डू आप तकरीबन चार से पाँच दिन तक खा सकते हैं और फ्रिज में एक हफ्ते से ज़्यादा इसे रख सकते हैं। तो चलिए इस लड्डू का ही हम बनाएंगे बढ़िया सा मिल्कशेक जो बहुत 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 ही रिफ्रेशिंग और टेस्टी लगता है। उसके लिए देखिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है। इसके अंदर हम डाल रहे हैं दूध। तो ये मैंने पाँच सौ एम एल दूध एकदम ठंडा वाला लिया है, उबाल कर नहीं। आप चाहे तो उबाल कर ठंडा करके वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच शरबत।
और इसी के साथ ना ये जो बनाए हुए लड्डू है ना वो डालेंगे। चीनी नहीं डालेंगे क्योंकि लड्डू भी मीठे हैं और शरबत भी। मैंने यहाँ पर रोज़ शरबत इसके अंदर डाला है, इसे ढककर मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पर मैंने ग्लास ले लिया है, थोड़े से आइस क्यूब्स डाल देंगे और ये बढ़िया सा शरबत। सच बता रही इसे एक बार ट्राई करके देखिए। और जैसे कि मैंने आपको कहा कि आप एक वीडियो में दो दो चीज़ें सीख गए, एक तो लड्डू बनाना और उसका मिल्कशेक। तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं रेसिपी कैसी लगी। और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।